Hello friends, welcome back to my channel Superbcollection. तो कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Indian oil Adani CNG pump distributorship किस तरह से लेनी है, हमें cng pump की Franchise किस तरह से लेनी है। तो इंडियन ऑयल और अदानी, आप ये सोच रहे रहेंगे कि मैं दो कंपनी का नाम साथ में क्यों ले रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इंडियन ऑयल और अदानी जो है एक जॉइंट वेंचर कंपनी है। दोनों कंपनी मिलके अपनी जो है कि cng pump ओपन कर रहे हैं ऑल ओवर इंडिया में। राइट नाउ इनके जो है 10 स्टेट से ज़्यादा स्टेट में ऑलरेडी इनकी जो है Franchise ओपन हो चुकी है। 10 स्टेट से ज़्यादा स्टेट्स में ऑलरेडी काफ़ी सारे पेट्रोल पंप, काफ़ी सारे cng pump है और ये जो है और अपना नेटवर्क बढ़ाते जा रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगा कि इंडियन ऑयल अदानी की cng pump distributorship किस तरह से ले सकते हैं, उसके अंदर हमें कितनी ज़मीन की रिक्वायरमेंट होगी, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, उसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी, कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा। साथ ही हम ये भी जानेंगे उसके लिए हमें आवेदन किस तरह से करना है और उसके अंदर हमें टोटल प्रॉफिट मार्जिन कितना मिलेगा। ये पूरी बात जानेंगे हम इस वीडियो में। तो इस वीडियो को जो है अंत तक देखें ताकि बात आपको पूरी समझ में आए। और दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि फ्यूचर्स में आने वाले वीडियोस को आप देख सको। तो जैसे मैंने दोस्तों आपको बताया कि इंडियन ऑयल अदानी मिल के जो है कि पेट्रोल पंप बना रहे, जैसे आप फोटोज़ भी देख सकते हैं, जो इनके एग्जिस्टिंग पेट्रोल पंप है, जो एग्जिस्टिंग cng pump है, उसके फ़ोटोज़ आप देख सकते हैं। तो ये जो अगर आपका खुद का एग्जिस्टिंग पेट्रोल पंप है तो उसके पास आपके जगह है तो वहाँ पर आप जो है cng pump ओपन करना कर सकते हैं। या तो अगर आपके पास कोई ज़मीन है नेशनल हाईवे या स्टेट हाईवे या किसी रोड पे, तो वहाँ पर भी आप जो है अपना cng pump ओपन कर सकते हैं इंडियन ऑयल और अदानी का। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ये बहुत बड़ी कंपनी है, दोनों भी एक काफ़ी नामचीन कंपनी है। गवर्नमेंट और प्राइवेट कंपनी मिलके जो है अपना एक खुद का ब्रांड बनाए, जहाँ पर जो है अपना बहुत अच्छा नाम कमा रहे हैं। बिकॉज देखिए दोस्तों, आजकल ऐसा हो चुका है कि पेट्रोल और डीजल का प्राइस काफ़ी हाई है, सी जहाँ पर सीएनजी का प्राइस थोड़ा कम है और महंगाई भी बढ़ते जा रही है और गवर्नमेंट भी इस तरह पे, इस जगह पे अप्रोच कर रही है कि आप जो है सीएनजी व्हीकल इस्तेमाल करें, सीएनजी वाहन इस्तेमाल करें, क्योंकि पॉपुलेशन पॉल्यूशन भी इतना हो गया है कि इस वजह से जो है सीएनजी के बारे में सब लोगों को सजेशन किया जा रहा है और सीएनजी जो है पेट्रोल और डीजल के मुकाबले सस्ता पड़ता है। तो इस वजह से जो है सीएनजी का मार्केट जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, काफ़ी डिमांड में है। तो अगर आप जो है इस वक्त ये Franchise लेते हो तो आप आगे आने वाले समय में काफ़ी अच्छा अमाउंट इन्वेस्ट, काफ़ी अच्छा अमाउंट आप अर्न कर सकते हैं, क्योंकि ये जो है काफ़ी ज़्यादा ग्रो होने वाला बिजनेस है, ग्रो होते ही जा रहा है। जैसे आप भी देखते होंगे, अगर आपको भी पता होगा आपके दोस्ती यारों में आप लोग भी जो है सीएनजी गाड़ी ज़्यादा प्रेफर करते हैं।
तो इस वीडियो में अब सबसे पहले जानते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा अगर हमें जो है Indian oil Adani gas CNG pump लेना है तो। तो सबसे पहले आवेदन जो है इंडियन इंडियन रेसिडेंस और इंडियन सिटीज़न होना चाहिए। उसकी आयु जो है इक्कीस साल से ज़्यादा होनी चाहिए, कम से कम इक्कीस साल उम्र होनी चाहिए आपकी, अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो। और कम से कम दसवीं से बारहवीं आप पास होने चाहिए तो ही आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जो है नेटवर्थ अप्रॉक्सीमेटली एक से डेढ़ लाख, डेढ़ करोड़ रुपए का होना चाहिए, तभी आप जो है इसकी Franchise ले सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरशिप ले सकते हैं। और उसी के अलावा आपके पास जो है आपके और कंपनी के कंप्लीट डॉक्यूमेंट होने चाहिए और आपकी खुद की ज़मीन होनी चाहिए। अगर ज़मीन नहीं है तो आपको जो ज़मीन है पंद्रह साल के लिए लीज़ पर लेनी होगी। पंद्रह साल के लिए लीज़ पर आपको लेनी होगी, जिसके लिए आपको लीज़ एग्रीमेंट और आपको जो एनओसी आपको जो देना होगा कंपनी को। अब इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा, तो आप अगर जो है Indian oil gas agency N G agency pump लेना चाहते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली एप्लीकेशन करने के टाइम पे आपको जो है नॉन रिफंडेबल फ़ीस पे करना होता है, जो ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये होती है। वो नॉन रिफंडेबल होता है, आपको अप्लाई करने के लिए वो फ़ीस पे करना होता है। उसके अलावा जो पेट्रोल जो पंप बनेगा सीएनजी पंप, उसका कॉस्ट, अदर चार्जेस और जो भी मतलब मशीनरी लगेगी, छत बनेगा, ये सारी चीज़ों का चार्जेस मिला के अप्रॉक्सीमेटली एक से डेढ़ करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट रहेगा। अगर आप इतना इन्वेस्ट करते हैं तो आप जो है आसानी से इसकी Franchise ले सकते हैं। आप सोच रहे होंगे इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन मेरी बात यकीन मानिए इसके अंदर इनकम भी काफ़ी ज़्यादा है। जो एग्जिस्टिंग डीलर है वो बहुत अच्छा अमाउंट अर्न कर रहे हैं, इसी वजह से जो है काफ़ी सारे ज़्यादा सीएनजी पंप ओपन हो रहे हैं इंडियन ऑयल और अदानी के। अब बात करें ज़मीन के बारे में कि कितनी ज़मीन रिक्वायरमेंट होगी, तो आप अगर इसकी cng pump dealership लेना चाहते हैं तो आपको अप्रॉक्सीमेटली मिनिमम से मिनिमम जो है हज़ार से बारह सौ स्क्वायर स्क्वायर मीटर ज़मीन की ज़रूरत होती है, जहाँ पर कम से कम तीस से पैंतीस फ्रंटेज होना चाहिए, तीस से पैंतीस मीटर का फ्रंटेज होना ही चाहिए। और आपकी जो लोकेशन ये प्रेफर कर रहे हैं नेशनल हाईवे या स्टेट हाईवे पे प्रेफर कर रहे हैं। अगर आपका जो है कि ग्रामीण में या सिटी में कोई ज़मीन है तो वो रोड पे एकदम टच होनी चाहिए, और अगर वो ज़मीन है तो वहाँ पर जो है कम गाड़ियाँ ज़्यादा होना चाहिए, वाहन जो है एक सीएनजी वाहन ज़्यादा होना चाहिए, उसके बेस पे ही आपको जो है इसकी Franchise डीलरशिप दी जाएगी। और दोस्तों जो आपकी ज़मीन है वो जो है नॉन एग्रीकल्चर लैंड होनी चाहिए और ग्रीन बेल्ट में आपकी ज़मीन नहीं आनी चाहिए, और ज़मीन के ऊपर से या नीचे से किसी पानी का पाइप या तार बिजली का नहीं जाना चाहिए, तो ही आप जो है इसके लिए एलिजिबल हो सकते हो। अब डॉक्यूमेंट की बात करें तो आपको जो है कि आपके कंप्लीट डॉक्यूमेंट लगेंगे, जैसे नॉर्मल लगते हैं आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह, जो आपके सारे डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। उसके बाद में आपके जो है इनकम टैक्स प्रूफ लगेगा, आपका जो आप बता रहे हो जितना आपके पास इन्वेस्टमेंट है तो उसके लिए आपको प्रूफ बताना होगा। साथ ही साथ में आपको जो है कि प्रॉपर्टी के कंप्लीट डॉक्यूमेंट लगते हैं विथ एड्रेस और टाइटल। और आप अगर ज़मीन लीज़ पर ले रहे हैं तो लीज़ एग्रीमेंट लगता है, और आपको जो है कि एनओसी लगता है जिसकी ज़मीन है उसके तरफ से, और काफ़ी सारे डिपार्टमेंट से एनओसी की रिक्वायरमेंट होती है।
अगर आपने ज़मीन परचेज़ की है तो सेल डीड लगेगा, उसी के साथ में आपको जो है जो आपका लैंड है उसका जो है लैंड का मैप लगेगा। आपको एनओसी जो है काफ़ी सारे डिपार्टमेंट से, जैसे pollution pollution department, police department, काफ़ी सारे डिपार्टमेंट से आपको जो है कि एनओसी लगेगा, जिसके बारे में आपको कंपनी बताएगी। अब बात करते हैं इसके अंदर हमें रजिस्टर्ड किस तरह से करना है। तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, वो लिंक आप क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। वो पीडीएफ फॉर्म आप पूरा पढ़ सकते हैं। जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताया वो इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर मिलेगी। साथ में ऑफिशियल ऑफिशियल जो साइट है उसके भी डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, उसके ऊपर जाके आप जो है कि कंपनी के बारे में और सारी चीज़ें आप जो है स्टडी कर सकते हैं। जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताया सारी ऑफिशियल साइट से लेके ही बताया है, तो आप वो सारी वहाँ पर भी पढ़ सकते हैं। और जो पीडीएफ है, पीडीएफ के अंदर भी आप सारी डिटेल पढ़ सकते हैं क्या है किस तरह से। और इसके अंदर अगर आपके पास इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है तो आप जो है कि लोन भी ले सकते हैं। कंपनी आपको लोन दिलाने में हेल्प करेगी, कंपनी लोन नहीं देगी, बैंक से लोन दिलाने में आपको कंपनी जो है हेल्प करती है। लेकिन एटलीस्ट आपके पास जो है 20 से 30 परसेंट का अमाउंट आपके पास होना चाहिए। उसके बाद में आपके सिविल स्कोर के ऊपर डिपेंड करता है वेदर आपको लोन मिलता है या नहीं मिलता है, लेकिन कंपनी आपको जो है कि हेल्प करती है, आप लोन ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर प्रॉफिट मार्जिन की बात करें फ्रेंड्स, तो प्रॉफिट मार्जिन जो है कि काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो है कि कंपनी आपको बताएगी कितना प्रॉफिट मार्जिन है, क्योंकि एग्जैक्ट प्रॉफिट मार्जिन नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि ये जो है कि जो जिन्हें मिलता है वही आपको बताते हैं। हमने जो है डीलर से कांटेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ से हमें अपडेट नहीं मिल पा रहा है और वेबसाइट पे प्रॉफिट मार्जिन के बारे में अपडेटेड नहीं है। तो आप जैसे जो कंपनी से रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको जो है कि कंपनी बता देगी कितना प्रॉफिट मार्जिन है और सारी चीज़ें। तो देखिए दोस्तों, जब आप फॉर्म जो है आपको मैंने बताया पीडीएफ, वो फॉर्म डाउनलोड करेंगे तो नीचे जो डिटेल होगी वो डिटेल फिल करने के बाद इनके ऑफिस में आपको जो है सबमिट करना होगा। जब इनकी रिक्वायरमेंट आएगी आपके लोकेशन में तभी आपको सबमिट करना होगा। आप जब उसी के अलावा आप इनकी वेबसाइट चेक करते रहिए ताकि आपको पता चलेगा वेदर रिक्वायरमेंट है या नहीं है। और उसके अलावा आपको जैसे कि और कोई दिक्कत आ रही है आपको, फिर आप जो है कि आपने एक बार सबमिट कर दिया तो उसके बाद में क्या होता है, आपने जैसे सबमिट कर दिया सारे डॉक्यूमेंटेशन, तो उसके बाद में ड्रॉ निकाला जाएगा। ड्रॉ में अगर आपका नाम आता है तो आपका इंटरव्यू होगा, आपको लैंड, आपकी जो ज़मीन है वो देखी जाएगी, उसके ऊपर सर्वे होगा, उसके बाद में आगे का प्रोसेस स्टार्ट होगा फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई। अगर पसंद आई तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ, दोस्तों के साथ शेयर करें friends. Thank you very much for.